जैसे ही आप दौड़ना शुरू करते हो आपका सांस बहुत ही ज़्यादा फूलने लगता है, आपका गला सूख जाता है, आपके पैरों में दर्द होने लगते हैं, आपका सीन पेन दर्द करने लगता है, आपकी एड़ियाँ दर्द करने लगते हैं, आपके घुटने दर्द करने लगते हैं। ये सब तो ठीक है, लेकिन सबसे जो मेन ज़रूरी बात है कि दौड़ते ही सांस इतना फूलता है, इतना फूलता है कि मैं दौड़ ही नहीं सकता हूँ। तो आज का वीडियो इम्पोर्टेंट है आपके सांस को फूलने को लेकर कि आखिर क्या ट्रिक है, मैं क्या खाऊं या कौन सा जूस पीऊं कि हमारा सांस ना फूले और हम आराम से फिजिकल निकालना। तो देखो मेरे दोस्त, मेरी गारंटी है कि Ssc gd का फिजिकल आप 110% निकाल लोगे तो आपके सांस फूलने की जो समस्या है उस पर आज स्पेशल वीडियो आई है। तो चलो वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं।
सामने दिख रहे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ।
दौड़ते समय बॉडी में होने वाले दर्द को लेकर मायूस नहीं होना है। देखो मुझे मालूम है कि फिजिकल की हम जब भी तैयारी शुरू करते हैं तो हमारे सीन पेन, पैरों में दर्द, घुटने में दर्द, एड़ियों में दर्द होने ही होने हैं। देखो मेरे शेर, मेरी शेरनियों, जब भी फिजिकल के समय आपको दर्द होते हैं तो आपको दिल से खुश होना है कि मेरा दौड़ स्टैंडर्ड लेवल पर जा रहा है। और कुछ ऐसे मेरे शेर शेरनियाँ होंगी जो बहुत ही ज़्यादा पीड़ा में होंगे, जिन्हें बहुत ही ज़्यादा दर्द होना होना है, तो आपको मायूस नहीं होना है। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है तो आपको मन ही मन ये सोचना है कि जंगल में जब शेर और शेरनियाँ घायल होती है तो वो बेहतर शिकार कर पाती है। देखो मेरे दोस्त, मैं आपका एक फ्रेंड बनकर आज मैं आपसे बातें कर रहा हूँ। ये समय बार-बार नहीं मिलता है। जिस तरह से कोविड के वजह से आपके एज में छूट दी गई, जिस तरह से 25,000 से सीट को बढ़ाकर 46,000 कर दिया गया, जिस तरह से आपको ये मौका मिला है, ये बार-बार मौका नहीं मिला है। तो अगर अभी तक आपने फिजिकल की तैयारी शुरू नहीं करा है तो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दो। जहाँ तक मैं बात कर लूँ कट ऑफ की, तो आपको भी मालूम है, इस पर ढेर सारे वीडियोज आप भी देख लिए होंगे कि इस बार Ssc gd के फाइनल कट ऑफ ज़्यादा जाने वाले नहीं हैं, क्योंकि उधर 2021 में 71 लाख थे, 2023 में 54 लाख हैं, 2021 में 25 के आसपास थे और यहाँ 46 के आसपास हैं। तो आपको ज़्यादा मायूस नहीं होना है, ज़्यादा चिंता नहीं करना है। आपकी जो कट ऑफ रहने वाली है वो बहुत ही कम रहने वाली है। और देखो यही मौका है जो लड़कियां हैं, खास करके जो ये समाज सोचता है कि लड़कियां तो चार दीवारी के अंदर रहने वाली है, रोटी बेलने वाली है, तो आपको इन जंजीरों को भी तोड़ना है, इस गुलामी के जंजीरों को तोड़कर हवा में उड़ना है, अपने पंखों को फैलाना है, अपने तरीके से जीवन को जीना है। तो खास करके देखो मेरे शेर, मेरी शेरनियाँ, ऐसा होता है कि जैसे ही आप दौड़ते होगे आपका सांस बहुत ही तेज़ फूलने लगता है और आपका गला भी सूखने लगता है। देखो इसका सबसे मेन कारण है कि जैसे ही आप लोग अपना प्रैक्टिस स्टार्ट करते हो आप बहुत ही स्पीड दौड़ने लगते हो। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको बहुत ही स्पीड नहीं दौड़ना है।
मेरा एक बात हमेशा ध्यान रखना कि जब भी आपको स्टार्टिंग लेनी है, स्लो लेनी है। देखो ये इंडियन आर्मी की कोई रैली है नहीं कि 250 बंदों को एक साथ रेडी गो करा दिया गया और जो 20 बंदे स्टार्टिंग में आए वो पास, बाद बाकी 230 बंदे फेल। ऐसा नहीं है। Ssc gd में जो 23 मिनट अंठावन सेकेंड उनसठ सेकेंड में आएगा वो भी पास है और जो 17 मिनट में वो भी पास है। ठीक उसी प्रकार लड़कियों के लिए जो 8 मिनट 20 सेकेंड 25 सेकेंड 29 सेकेंड तक आएंगे वो भी पास है और जो 7 मिनट में आएंगे वो भी पास है। तो आपको कभी भी चिंता नहीं करनी है। तो सांस फूलने का जो है सबसे मेन कारण कि जब भी आप स्टार्ट करो, जैसे ही आप प्रैक्टिस स्टार्ट करते हो, बहुत ही स्लो और बहुत ही स्पीड भी नहीं, मीडियम अपना स्पीड रखो और धीरे-धीरे एक स्टेप पर बढ़ते रहो। 500 मीटर तक जाने के बाद आपका बॉडी गर्म हो जाता है, उसके बाद फिर आप चलो। दूसरी बात क्या होती है, हम लोग जो स्टार्ट करते हैं हम मुंह से सांस लेने लगते हैं। ऐसा नहीं है, जब आप मुंह से सांस लेते हो तो आपका दम ज़्यादा फूलता है, सांसों की हवाओं की ज़्यादा होने के कारण आपके फेफड़े में ज़्यादा फुलाव आता है और आप ऐसे करते हो, इसी तरह से होता है दौड़ते समय। इसका सबसे मेन कारण है कि आपको कोशिश करना है स्टार्टिंग में ज़्यादा से ज़्यादा समय तक हम अपने मुंह को बंद रखें और नाक से सांस लें। आप जितना ज़्यादा नाक से सांस लोगे आपके लिए उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप जाओ जहाँ तक संभव हो, 500 मीटर, 700 मीटर, 1000 मीटर तक तो आप नाक से जा ही सकते हो। 1000 मीटर के भी बाद जब आप मुंह खोलते हो तो अचानक से बहुत ज़ोर ज़ोर से सांस नहीं लेना है, अपने सांसों पर कंट्रोल रखना है, धीरे धीरे सांसों को लेना है। और देखो दौड़ में जो सबसे मेन होता है स्टेप होता है। Ssc gd ऐसा कभी नहीं कहती है कि आप कभी बहुत स्पीड दौड़ लो, कभी बहुत स्लो दौड़ लो, ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। आप एक ही चाल से दौड़ो, दौड़ते रहो, आप आराम से Ssc gd के फिजिकल में पास कर जाओगे। और जो लोग ये कहते हैं कि Ssc gd का फिजिकल तो बहुत हार्ड होता है, बहुत हार्ड होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। Ssc gd का फिजिकल बहुत ही ज़्यादा आसान होता है और आप आराम से Ssc gd के फिजिकल को निकाल भी लोगे। और जो हमारी शेर शेरनियाँ जिनको ज़्यादा समय लग रहा है उनको चिंता नहीं करना है। जिस दिन फाइनल राउंड होगा, हमने देखा है कि हमारे जो बंदे थे जो 28 मिनट 29 मिनट में निकालते थे, उन्होंने भी Ssc gd का दौड़ 23 मिनट में क्लियर करा। और जो हमारी बंदियाँ थी जिनको 9 मिनट 10 मिनट लगते थे, उन्होंने भी 8 मिनट में Ssc gd के दौर को क्लियर करा। तो आपको चिंता नहीं करनी है। दूसरा जो हमारा डाइट आपके मन में आ रहा होगा कि भैया मतलब डाइट क्या लेना है, तो सबसे मेन डाइट आपके सांस फूलने का है कि रात को सोते समय आप क्या करो, एक गिलास गुनगुना दूध करो, 250 ग्राम, ना बहुत ज़्यादा गर्म ना बहुत ज़्यादा ठंडा, गुनगुना, ऐसा गर्म कि आपके पीने के लायक हो। उसके बाद देसी घी खरीदो, ये नहीं कि दुकान में जाके पतंजलि और डाबर का घी खरीद लेना, अपने गांव में आसपास पता करो। मैं मानता हूँ 1000 रुपये के जी, 1200 रुपये के जी होंगे, बट आप देसी घी खरीदो। हल्दी भी आपको दुकान से नहीं खरीदना है, नॉर्मल बाज़ार जाओ और हल्दी का जो मेन जो वो गांठ आता है बराबर हल्दी वो खरीदो, उसे सुखाओ और मिल में जाकर उसे पिसवा लो। तो रात के सोते समय एक गिलास गुनगुने दूध में एक चम्मच शुद्ध देसी घी और एक चम्मच शुद्ध देसी हल्दी डालो और सारे को मिलाकर पी जाओ। मेरा एक बात याद रखना कि ये दूध और ये हल्दी और ये घी जो है ये रामबाण उपाय है। मैं नहीं बोलता हूँ कि आप काजू खाओ, अखरोट खाओ, बादाम खाओ, किशमिश खाओ, मूंगफली खाओ। देखो दोस्त, दौड़ निकालने के लिए हमारे छाती में जान होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए, जुनून होना चाहिए। आप नमक रोटी खाकर भी दौड़ निकाल सकते हो। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने खुद, मैं भी इंडियन आर्मी की तैयारी करा था, उस समय मैं काजू किशमिश बादाम खाता था तो मेरा वेट बहत्तर के जी हो गया था। बट जब मैंने Ssc gd का फिजिकल दिया तो मैं सिर्फ सात दिनों की प्रैक्टिस करा और बस जो घर में बोलते थे नॉर्मल रोटी चावल दाल वही खाकर मैंने फिजिकल भी पास किया, मैंने मेडिकल भी पास किया और मैं आज जॉब भी कर रहा हूँ। तो ऐसा नहीं है कि ड्राई फ्रूट्स खाने से बहुत ज़्यादा जान आता है। जिनमें जज्बा होगा, जो अपनी गरीबी से ऊपर उठेंगे, जो अपने माता-पिता के सपनों को पूरा करेंगे, वो रोटी नमक खाकर भी आराम से फिजिकल क्लियर कर लेंगे। तो देखो, सांस फूलने का सबसे मेन कारण स्टार्ट स्लो लेना है, मुंह से सांस ना लेकर ज़्यादा से ज़्यादा दूरी तक अपने नाकों से सांस लेना है। रात को सोते समय गुनगुने दूध में एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच देसी घी डालकर पीकर उसके बाद सो जाना है और अपने बॉडी में सरसों तेल की मालिश ज़रूर करना है। फिर भी फिजिकल से रिलेटेड, मेडिकल से रिलेटेड, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आपके मन में किसी भी प्रकार के सवाल चल रहे हैं तो जल्दी से आके कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।